जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम लोग लिखेंगे, आज हम लोग जानेंगे, आज हम लोग पढ़ेंगे क्या IUPAC, ठीक है। IUPAC बहुत इंपॉर्टेंट है, रसायन विज्ञान का सबसे बड़ा फंडा है IUPAC। रसायन विज्ञान में चाहे वो इनऑर्गेनिक हो चाहे वो ऑर्गेनिक हो, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक में बहुत ही कॉमन चीज़ है IUPAC। तो हम लोग जानते हैं कि आज पढ़ते हैं कि IUPAC किस तरह से नामकरण किया जाता है। भाई नामकरण तो करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक नाम नहीं किसी का होगा तब तक कोई कल्याण नहीं हो सकता है। क्योंकि कहते हैं कि कलयुग केवल नाम या धारा और सुमिर सुमिर नर उतर ही पारा। तो नाम की बड़ी महिमा है। तो हम लोग नाम आज पढ़ेंगे, कौन सा नाम? IUPAC नाम। जी हाँ, आपने सही सुना, आज का टॉपिक है IUPAC। क्या है IUPAC नाम? आई से होता है क्या, देखिए इसका फुल फॉर्म क्या होगा। आई से होता है इंटरनेशनल, you से होता है union, international union of pure and applied chemistry, ठीक है, ये है आपका IUPAC का। अगर आपसे पूरा नाम पूछा जाए कि पूरा फुल फॉर्म बताइए तो आपको बताना होगा international union of pure and applied chemistry. ये देखिए जो केमिस्ट्री में जो IUPAC नाम है यह वर्ल्ड में एक ही नाम से जाने जाने वाला नाम है, क्योंकि जैसे हम लोग इंडिया में रहते हैं, कोई अगर अदर कंट्री में रहता है तो जो चीज़ हम यहाँ पढ़ते हैं वही चीज़ विदेश वाला भी पढ़ता है, फॉरेन कंट्री वाले भी यही पढ़ते हैं। इसलिए इनको वैज्ञानिकों ने मिलकर के एक संस्था का आयोजन किया और वहाँ पर रखा IUPAC, AIUPAC संस्था बनाई। तो उसके अंतर्गत जितने भी हम यौगिक का अध्ययन करेंगे सब एक ही नाम के नाम के अक्षरों से जाने जाएंगे, ठीक है। तो जानते हैं किस तरह से इसका namenclature किया जाता है, ठीक है। तो हम आज करते हैं कार्बनिक रसायनों का namenclature, ठीक है। अब देखिए क्या क्या चीज़ें जरूरी है ये आपको जानना बहुत जरूरी है। तो देखिए namenclature में तीन चीज़ें होना जरूरी है। कितने चीज़ें? बस तीन, केवल तीन चीज़ पर ही namenclature होता है। पहला क्या है? पहला आपको जानना है कि जनक हाइड्रोकार्बन यानी पेरेंट हाइड्रोकार्बन क्या है। ये पेरेंट हाइड्रोकार्बन यानी पेरेंटल कार्बन क्या है, पेरेंटल कार्बन, कार्बन के बारे में तो जाना भाई, कार्बन रसायन पढ़ा है तो कार्बन के बारे में जानना, जानना तो जरूरी है। तो पेरेंटल हाइड्रोकार्बन, पेरेंटल कार्बन कितने हैं। फिर उसके बाद में आपको पढ़ना है परफिक्स, परफिक्स जानना बहुत जरूरी है। परफिक्स यानी पूर्व लग्न। क्या है? पूर्व लग्न। और पूर्व लग्न माने आप समझते हैं कि जो कार्बन जनक कार्बन से पहले लिखा जाता है। और दूसरा है, तीसरा है आपका सफिक्स। ये सफिक्स क्या है? सफिक्स माने अनुलग्न। क्या है इसको, इसको कहते हैं अनुलग्न। अनुलग्न जो होता है वह कार्बन के बाद में लिखा जाता है। बस यही तीन चीज जानना है। पहला पेरेंट हाइड्रोकार्बन। पेरेंट कार्बन कितने हैं कि जनक श्रृंखला की लंबी श्रृंखला कौन सी है भाई, किस कार्बन का वो नाम वाले कार्बन कौन सा है, उसके बाद में प्रीफिक्स कौन जुड़ा है, उसके बाद में सफिक्स कौन जुड़ा है। इन तीन चीज को समावेश करके आप IUPAC नाम निकाल सकते हैं। ठीक है, तो आप पहले एक एक करके देखें कार्बन का पेरेंट क्या होता है। तो पेरेंटल कार्बन क्या होते हैं, देखिए सबसे पहले आपको यही जानना होगा कि पेरेंट कार्बन क्या होते हैं। तो ये देखिए आप <clears throat> देखिए, अगर कार्बन की संख्या अगर यहाँ पर एक है, पेरेंट कार्बन एक है, जनक श्रृंखला एक है, तो इसका नाम हो जाएगा मेथ। क्या होगा? मेथ। ध्यान से सुन लीजिए। दूसरा, दूसरा है तो इसका नाम है एथ। तीन कार्बन अगर हैं तो तीन कार्बन का नाम है प्रोप। अगर चार कार्बन है तो चार कार्बन का नाम है ब्यूट। और पांच कार्बन है तो पांच कार्बन का नाम है पेंट। छह कार्बन है, अगर कार्बन नंबर छः है तो इसका नाम क्या हो जाएगा? हेक्स। और कार्बन अगर सात है तो इसका नाम है हेप्ट। और कार्बन अगर आठ है तो इसका नाम है ऑक्ट। और कार्बन नौ है तो इसका नाम है नॉन। और कार्बन दस है तो इसका नाम है डेक। ये जानना बहुत जरूरी है। ठीक, अब कार्बन के बारे में आप पेरेंट कार्बन के बारे में जान गए ना, meth eth prop but pent hex hept oct non dec. Clear. अब देखिए इन कार्बनों को कार्बनों से जब जोड़ा जाता है तो तीन विधि, तीन ही बांड उसके ये कार्बनों के बीच में जो बंध लगाए जाते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। बंध कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। पहला है आपका सिंगल बांड, सिंगल बांड। दूसरा है आपका डबल बांड और तीसरा है आपका ट्रिपल बांड। तीन प्रकार के बांड होते हैं। तीन प्रकार के बांड यहां आपको दिखाए गए हैं। कौन कौन से? एकल बंध, सिंगल बंध को कहते हैं एकल बंध।
डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड। क्लियर? जहां सिंगल बॉन्ड होता है वहां का जो सफिक्स होगा वहां होगा एन, इसको कहते हैं एन। इसका सफिक्स क्या होगा? एन। और जो डबल बॉन्ड होता है उसका सफिक्स है इन, और ट्रिपल बॉन्ड है उसका सफिक्स है आइन। अनुलग्न है, अनुलग्न कराना होगा, अर्थात अंत में उसको क्या कहना होगा? यही कहना होगा आइन। अगर ट्रिपल बॉन्ड जुड़ा है तो देखिए तीन रेखाएं होती हैं, डबल बॉन्ड जुड़ा है तो वहां पर डबल रेखाएं होती है, और जब सिंगल बॉन्ड जुड़ा है तो वहां पर क्या होगा? एन, यानी एक रेखा होगी तब उसको क्या कहेंगे? एन। तो अब आपको सीधी सी बात मालूम हो गई कि कार्बन नंबर अगर है, कार्बन श्रृंखला की जो नंबर होते हैं वो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ के नाम ये हैं। क्लियर? दूसरी बात, अगर उनके मध्य में सिंगल बॉन्ड जुड़ा है तो उसका जो आपका सफिक्स है, अनुलग्न है, वह आप उसके नाम में कहेंगे एन। अगर डबल बॉन्ड जुड़ा है, दो रेखाएं जुड़ी हैं, दो बंध युग्म बंध है, दो मतलब एक युग्म बंध है यानी जोड़े का बंध है, तो उसे कहेंगे इन। और जब ट्रिपल है तब इसको कहेंगे आइन, यानी एन, एन और आइन। ये इतने प्रकार के आपके बांध होंगे। क्लियर? अब देखिए क्या होता है कि इसका आप समावेश कैसे करेंगे। अब आप इसका साधारण में नाम कैसे लिखेंगे। जैसे देखिए आपको बनाना है मीथेन, क्या बनाना है? मीथेन। तो हमें दो चीज मिल गया यहाँ पर, क्या बना? मेथ धन एन। तो मेथ में हमें देखना होगा कितने कार्बन है, एक, तो एक कार्बन हो गया, और उसमें सफिक्स में कौन सा बाण लगेगा? एन। तो इसमें चारों ओर कौन सा बाण लगेगा? कार्बन की बैलेंसी कितनी है? कार्बन की संयुक्ता चार है। देखिए कार्बन के बारे में जरा सा ध्यान दीजिए, ये आपका कार्बन है, कार्बन का जो लैटिन शब्द है वह है कार्बो, और कार्बो मीन्स क्या होता है? कोल, कोल मीन्स कोयला, और ये इसको हम सी से, कार्बन को किससे प्रदर्शित किया जाता है? सी से। एक चीज़ और जान लीजिए यहाँ पर कि कार्बन की बैलेंसी जो है, ये बैलेंसी आपकी कार्बन की कितनी है? चार है, यानी चार इलेक्ट्रॉन परमाणु के द्वारा इसमें चार इलेक्ट्रॉन बंध बनाने में शामिल होते हैं। तो चार कैसे होते हैं? जैसे यहाँ पर देखिए इसके कार्बन के जो परमाणु क्रमांक है वो कितना है? छः है। तो कार्बन का परमाणु क्रमांक छः है, तो छः का आप अगर आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखें तो one S two, two S two और टू पी टू, तो चार हुआ ना, ये चार, इसकी बैलेंसी कितनी हुई? चार। और इस इसको आपको ये भी जानना है कि किस वर्ग का तत्व है। तो देखिए दो इलेक्ट दो इलेक्ट्रॉन यहाँ और दो, दो दो चार, यानी चौदहवें वर्ग का तत्व है, चौदहवें वर्ग का, ठीक है। और ये किस ब्लॉक का तत्व है, तो कार्बन आपका पी ब्लॉक का तत्व। देखिए यहाँ पर अंतिम इलेक्ट्रॉन पी में है तो पी ब्लॉक का तत्व है, ठीक है।
ये पी ब्लॉक का तत्व है, चौदहवें वर्ग का तत्व है और आवर्त सारणी में इसका स्थान कहाँ है? पी ब्लॉक पर है। क्लियर? ये तो इतनी चीज़ इसके बारे में, कार्बन के बारे में जानना होगा। अब देखिए तो मेथ, ये आप पढ़ रहे हैं क्या? हाइड्रोकार्बन। अच्छा, सबसे पहले जान लीजिए हाइड्रोकार्बन क्या होता है। हाइड्रोकार्बन क्या होता है कि हाइड्रोजन और कार्बन के एक निश्चित अनुपात से बने यौगिक को क्या कहते हैं? हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए कार्बन एक है और इसमें एन बांड लगा है और इसमें आप इसकी बैलेंसी संयुक्तता किससे? हाइड्रोजन से पूरा कर दीजिए। तो ये क्या बन गया आपका? एक कार्बन है इसलिए इसका नाम है मेथ, और सब में इसमें एन है इसलिए इसका नाम हो गया मेथेन। लो धड़ाक से याद हो गया, ठीक है। दूसरा देखिए, मान लीजिए आपको कुछ मालूम नहीं है लेकिन आपको कहे पूछा जाए कि एथेन का सूत्र बताओ, तो एथेन आप जान गए कि एथ धन एन से बना है, एथ धन एन। तो एथ में कितने कार्बन है आपके? दो कार्बन। तो देखिए दो कार्बन, और उसके मध्य में कौन सा बांड है? सिंगल बांड एन है ना, ये एन ई, तो सिंगल बांड हो गया। देखो अब बैलेंसी कार्बन की कितनी होती है? चार होती है, चारों पूरा कर दीजिए ये। अब कि, कितने कार्बन है? एक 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 कार्बन यहाँ का तो सी टू, और एच कितने हैं? छः, यानी जो एथेन है, एथेन का सूत्र क्या हो गया? सी टू एच सिक्स। क्या हुआ? C two H six, confirm हुआ। चलिए आगे देखें, जिसे आपको दिख रहा है प्रोपेन, क्या नाम है? प्रोपेन। अब आपको कुछ, कुछ और मालूम नहीं है, इसमें आपको इतना मालूम है कि प्रोपेन। आपसे पूछा जाए कि प्रोपेन का सूत्र बताइए, तो प्रोपेन में आपको पता हो गया कि ये दो चीज़ों से मिलकर के बना है, किससे? प्रोप धन एन, प्रोप हो गया। अब प्रोप में आपको जानना होगा कार्बन कितने हैं। कार्बन कितने होते हैं प्रोप में? एक दो तीन, तीन कार्बन है, और यहाँ पर एन सफिक्स है, इसका मतलब यहाँ पर क्या है? सिंगल बॉन्ड है। सब में सिंगल बॉन्ड आप ऐड कर दीजिए। ये देखिए, ये सब पर हाइड्रोजन, सब पर हाइड्रोजन गोठ दो। देखो या जिस पर जिसका कोई नहीं है उसका कौन होता है? खुदा भगवान होता है। यानी जिस पर कुछ ना लगा हो उस पर हाइड्रोजन लगा दो, ठीक है। तो क्या बना? एक दो तीन, क्या हुआ इसका नाम हुआ? प्रोप। और इसमें सब में एन बॉन्ड है इसलिए हो गया एन, दोनों को मिला दीजिए, क्या बन गया? प्रोपेन। और प्रोपेन का सूत्र क्या होगा? एक दो तीन, सी थ्री और एच, तीन दूनी छः दो आठ, ये आपका बना प्रोपेन का सूत्र। बनाना समझा?
तो इस तरह से आप खुली श्रृंखला के तत्वों, यौगिकों का नामनक्लेचर आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें ये जो कार्बन वाली श्रृंखला है ये तो हो जाएंगे जनक कार्बन, ठीक है, ये जनक हाइड्रोकार्बन हो जाएंगे, अर्थात जनक कार्बन हो जाएंगे, यानी जो श्रृंखला बनाएंगे तो ये हो जाएगा। दूसरी अब आपको जानना है कि इसमें प्रीफिक्स क्या होता है, ठीक है। अब आपको हम बताएंगे प्रीफिक्स और सफिक्स। तो सफिक्स और प्रीफिक्स अगर आप जान गए, और ये आप तो जान ही गए, ये आपके होगा पहला, मैंने पहले बताया है कि सबसे पहले आपको जाना होगा जनक हाइड्रोकार्बन, यानी जनक हाइड्रोकार्बन क्या है। दूसरा आपको लिखना है पूर्व लग्न, पूर्व लग्न जान जाओ, और तीसरा है अनुलग्न। तो देखिए पूर्व लग्न को क्रियात्मक समूह भी कहते हैं। तो अब हम अगले, अब आपको बताया जाएगा पूर्व लग्न और अनुलग्न क्या है, और अनुलग्न, पूर्व लग्न और जनक हाइड्रोकार्बन का संबंध किस तरह से होता है, किस तरह से एक दूसरे से जुड़े होते हैं, ये देखिए आप। आप देखिए दूसरा, तो देखिए अब यहाँ पर क्रियात्मक समूह देखिए, जो क्रियात्मक समूह लगाए गए हैं, ये देखिए आपके क्रियात्मक समूह, <clears throat> ये आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको क्रियात्मक समूह नहीं आता है तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर क्रियात्मक समूह में देखिए, यहाँ पर लिखा है कि वरीयता, जी, वरीयता घटने का क्रम, यानी सबसे ज़्यादा वैल्यू इसकी है। इसमें क्रियात्मक रूप का भी एक क्रम होता है कि कौन ज़्यादा होगा। अगर दो जुड़े हैं तो सबसे पहले किसको मान्यता दी जाएगी, सबसे पहले किसकी वरीयता होगी, तो वरीयता का क्रम है ये। ये देखिए वरीयता के क्रम में आपको ये क्रियात्मक समूह दिखाए गए हैं। तो ये क्रियात्मक समूह है, ये उसका अनुलग्न है और ये इसका पूर्व लग्न है। तो अगर आपके क्रियात्मक समूह यानी कार्बन श्रृंखला में सी ओ ओ एच ग्रुप जुड़ा है तो उसको सबसे पहले वरीयता दी जाएगी, यानी सबसे ज़्यादा ये इसको वरीयता दी जाएगी। इस आर्डर में घटते हुए क्रम में आपको दिखाया गया है। तो यहाँ पर जब मान लीजिए सी ओ ओ एच जुड़ा है तो इसका नाम है, सी ओ ओ एच को कहते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या नाम है इसका? कार्बोक्सिलिक एसिड। और कार्बोक्सिलिक एसिड अगर जुड़ा है तो इसको अंत में कहेंगे ओइक एसिड। क्या कहेंगे? ओइक एसिड। यानी कार्बोक्सिलिक का जो सफिक्स होता है, अगर ये C O O C double O H कहीं जुड़ा है तो उसका सफिक्स होगा ओइक एसिड, यानी ओइक एसिड के नाम से जाना जाता है। और इसका जो पूर्व लग्न है वह कार्बोक्सी हो जाएगा। क्या होगा? कार्बोक्सी।
दूसरा है ये एस ओ थ्री एच अगर जुड़ा है तो ये सल्फोनिक एसिड है। कौन सा एसिड है? सल्फोनिक एसिड। और सल्फोनिक एसिड का जो अनुलग्न है वह सल्फोनिक एसिड हो जाएगा। और पूर्व लग्न इसको कहेंगे तब कहेंगे सल्फो। क्या नाम है? सल्फो। दूसरा है सी ओ ओ आर अगर जुड़ा है तो इसको एस्टर बोलते हैं, इसका नाम एस्टर है और इसका अनुलग्न में ओ एट बोलेंगे। क्या? ओ एट, जैसे एथिल एथेनोएट, ओ एट होगा, ओ एट होगा यानी ओ ओ आर होगा और इसको कहते हैं अल्कॉक्सी कार्बोनिल। किसमें होगा? पूर्व लग्न में। ऐसे सी ओ एक्स, सी ओ एक्स अगर जुड़ा है तो एक्स के स्थान पर chlorine, bromine, fluorine, iodine, halide समूह हो जाएंगे। हैलोजन समूह के जितने भी तत्व हैं वो हो जाएंगे, एक्स बराबर हो जाएगा। इसको कहते हैं ओली हैलाइड्स। क्या कहते हैं? ओली, ओली हैलाइड्स। और इसका नाम है हैलो कार्बोनिल, हैलो कार्बोनिल इसको कहेंगे। अगर सी ओ एन एच टू जुड़ा है तो इसको नाम है एमाइड। क्या नाम है? एमाइड ग्रुप है। और एमाइड ग्रुप को कहते हैं ए एमाइड, यानी एमाइड ग्रुप। सफिक्स में इसका नाम होगा एमाइड और इसका नाम होगा कार्बोमाइल। अगला है सी ट्रिपल वन एन अगर जुड़ा है तो इसको नाइट्राइल बोलते हैं, इसका नाइट्राइल है और इसका नाम भी सफिक्स में नाइट्राइल ही होगा और इसको साइनो बोलेंगे। यहाँ पर देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, सी एच ओ अगर ग्रुप जुड़ा है तो इसको एल्डिहाइड बोला जाता है। सी एच ओ क्या है? एल्डिहाइड ग्रुप है और इसका सफिक्स अल होगा। ठीक है, अगर एक कार्बन है तो मेथेन में सी एच ओ जुड़ा है तो methanal, propanal, butanal, pentanal, hexanal, al कहेंगे। और अगर मान लीजिए आपका पूर्व लग्न है तो इसको फार्मिल कहते हैं। दूसरा देखिए कीटो, ये आपका सी डबल वन <coughs> वो से अगर जुड़ा है तो इसका नाम हो जाएगा कीटो, और कीटो को सफिक्स में बोलते हैं ओन। क्या कहते हैं? One, O N E one नहीं, ओन बोलेंगे यहाँ पर। यहाँ पर इसको ओन बोला जाता है, ओन। ये आपका ओन होगा और इसको या <coughs> पूर्व लग्न में या प्रीफिक्स में इसको कीटो या ऑक्सो बोला जाता है, कीटो या ऑक्सो। फिर यहाँ पर ओ एस समूह अगर जुड़ा है तो अल्कोहल होगा, और अल्कोहल अगर जुड़ा है तो उसका जो सफिक्स नाम है वह आल होगा, ओ एल आल। क्या पढ़ेंगे इसको? इसको आल पढ़ेंगे, ठीक है। और यहाँ पर इसको अल पढ़ा जाएगा, ध्यान रहे ये आपका अल है और यहाँ पर ये आल है, जरा सा अंतर है लेकिन बहुत ज़्यादा अंतर हो जाएगा। और यहाँ पर अल को क्या बोलते हैं? हाइड्रॉक्सी बोलते हैं। और यहाँ पर आपका ये, ये है थायो अल्कोहल, एस एच अगर जुड़ा है तो इसका नाम है थायो अल्कोहल और सफिक्स में इसका नाम है थायोल, और ये है आपका मरकेप्टो, मरकेप्टो इसका पूर्व लग्न है, ठीक है। और देखें ये देखिए, एन एच टू अगर जुड़ा है तो इसका नाम होगा, ये एमीन कहा जाता है और इसका नाम भी एमीन होगा। पूर्व लग्न में इसका एमिनो होगा। डबल बॉन्ड अगर जुड़ा है, ठीक है, अगर डबल बॉन्ड जुड़ा है तो इसका नाम एल्कीन, क्या ईन, यानी ईन होगा। और जब अगर ट्रिपल बॉन्ड जुड़ा है तो एल्काइन होगा, यानी वह आइन होगा। और अगर एन जुड़ा है, सिंगल बॉन्ड जुड़ा है तो इसका नाम एन होगा। इतनी चीज़ आपको बता दिया गया, ठीक है। अब तो कुछ करना ही नहीं है, बस अब तुम्हारा बन गया। अब देखिए किस तरह से नामनक्लेचर किया जाता है, ठीक है। अब आपको सीखना है कि नामनक्लेचर कैसे किया जाता है। तो कुछ आपके यौगिक हैं, उनका देखिए नाम कैसे लिखा जाएगा। देखिए <clears throat> आपको इसका IUPAC में संरचना बनाना है, IUPAC में संरचना सूत्र बनाने हैं। ये लिखा है टू मिथिल पेंटेन वन ऑल, ठीक है। तो इसमें चीज़ आपको बताया गया कि क्या करना है, तो क्या करना है वो आपको बखूबी जानना जरूरी है। तो सबसे पहले क्या करना होगा, देखिए यहाँ पर टू पर मिथिल जुड़ा है। ये जो संख्यात्मक रूप से है, जहाँ पर आपको क्रियात्मक समूह जोड़ना होता है, जो संख्या में दी, दी, दे दी जाती है संख्या एक है, दो है, तीन है, उसको लोकेंट कहते हैं। कहते हैं अपना लोकेशन ऑन करो, तो लोकेशन माने स्थान, कहाँ पर वो जुड़ा है, तो इसको कहते हैं लोकेंट। ये क्या है आपका लोकेंट। तो देखिए किस तरह से इसका नामनक्लेचर किया जाएगा, किस तरह से अब यहाँ पर इसका नाम लिखा जाएगा। तो देखिए इसमें क्या करना होगा, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो आपको ध्यान में रखना होगा। क्या, सबसे पहले इसमें हमें पेरेंट कार्बन ढूंढना होगा कि पेरेंटल हाइड्रोकार्बन क्या है। तो सबसे पहले होगा पेरेंट हाइड्रोकार्बन ढूंढो कि पेरेंट हाइड्रोकार्बन क्या है। तो ये मिल गया आपका पेरेंट। पेरेंट बोले तो पेंट बोला, पेंट। अब पेंट से पहले क्या लिखा है, देखो पहला नंबर ये, इसको लिखो, फिर उसके बाद में दूसरा नंबर इसको लिखो, फिर उसके बाद में तीसरा नंबर इसको। यानी इससे पहले जनक श्रृंखला, देखो पहले सबसे पहले आपको जनक लिखना होगा। अरे भाई जनक से ही तो सभी की उत्पत्ति हुई है, वो राजा जनक वाला जनक मान लीजिए <laughs> या ओरिजिन ऑफ कार्बन मान लीजिए, या जो भी चीज़ मान लीजिए। तो जनक कार्बन को सबसे पहले लिखना होगा, फिर उसके बाएं, ये देखिए बायां है ये दायां है, दो चीज़ है, ये दायां ये बायां, तो पहले बाएं वाले को लिख लो, उसके बाद में दाएं वाले को लिख लो। तो पहले जनक, फिर उसके बाद में परफिक्स। दूसरे नंबर पर क्या होगा, परफिक्स, यानी पूर्व लग्न। पूर्व माने इससे पहले क्या लिखा, अब इससे पहले का लिखा है, पेंट से पहले तो ये लिखा है ना, तो पहले इसको लिख लो। फिर उसके बाद में क्या लिखा, अनुलग्न माने आने वाला, फिर लिख लो अनुलग्न।
यानी ये तीसरा नंबर, ये दूसरा नंबर और ये पहला नंबर। तीन चीज आपको देखना है। सबसे पहले जनक, फिर उसके बाद में पूर्वलग्न, यानी इस जनक से प-, जनक में पहले क्या लिखा है और जनक के बाद में क्या लिखा है। बस तीन चीज, मात्र तीन चीज आपको लिखना है। तो देखिए किस तरह से होगा। पहले आप देखेंगे जनक क्या मिला, पेंट मिला, तो आप जनक को लिख दीजिए पेंट में। देखिए एक दो तीन चार पाँच, पेंट माने पाँच कार्बन हो गए। अब पेंटेन लिखा है यानी एन लिखा है यानी सिंगल बॉन्ड सब में है, ये भी कंफर्म हो गया। अब उससे पहले वाला काम, उस अब एक हो गया, अब उसके बाद में दूसरा नंबर चलो क्या ये लिखना है पूर्वलग्न। पूर्वलग्न माने क्या है, लोकेंट, या इस चीज को क्या कहते हैं, लोकेंट। और लोकेंट का अ, अ, नाम होता है मतलब स्थान, कहते हैं लोकेशन ऑन करो, है ना, तो इसका मतलब है कि ये लोकेंट होगा। तो लोकेंट है आपका, इसको कहते हैं लोकेंट। और ये आपका है प्रीफिक्स, क्या है, इसको कहते हैं प्रीफिक्स। तो लोकेंट के साथ में प्रीफिक्स लिखना है। तो अब देखिए दो नंबर पर क्या कह रहा है, लोकेंट में दो है और आपको प्रीफिक्स में क्या है, ये आपका मिथिल है। तो यहाँ से गिने एक दो तीन चार पाँच, तो दो नंबर पर दूसरे लोकेंट पर क्या है प्रीफिक्स में मिथिल, तो एक दो, दो पर आपको क्या लगा देना है, मिथिल लगा दो, लग गया, ये आपका मिथिल हो गया। अब क्या है, ये इतनी चीज तो आपने लिख दी, इतना भी लिख दिया, अब बचा क्या, ये चीज बचा है एक नंबर पर आल, यानी यहाँ पर आपको लगा देना है ओ एच, आल लगा देना है, हो गया ना, बस लो काम बन गया। यहाँ पर देखिए आपका जब वहाँ आल लगाया है तो कितने, यहाँ पर आपने आल लगाया, जब ये आल लगाया तो देखिए एक दो, तो यहाँ पर दो कार्बन बचा, दो हाइड्रोजन बचे। यहाँ पर देखो एक दो तीन, तो यहाँ पर एक हाइड्रोजन लगा दी, एक दो, यहाँ पर आप लगा दीजिए इसे। यहाँ पर देखिए ऊपर नीचे का हाइड्रोजन हो जाएगा। यहाँ पर जहाँ इसकी बैलेंसी आपको पूरा करना है, ये देखो हो गया। अब देखिए ये तो ज़्यादा ज़्यादा कार्बन आपने लिखा, लेकिन इस कार्बन पर कितने हाइड्रोजन है, तीन, तो आप लिखें C H three single bond, इस पर कितने हैं दो, तो लिखा आप C H two single bond C H two, ये यहाँ पर एक पर सी पर आपने सी एच थ्री लिखाया है और ऊपर आपने एच, तो यहाँ पर आपको एच लिख दें, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर सी एच टू, फिर ओ एच। ये बना आपका, क्या बना, एक दो तीन चार पाँच, और दो पर आपने लिखा मिथिल, तो two methyl pentane one ol बन गया, बना ना, ठीक है, कोई जादू मंत्र का खेल नहीं है। अगला देखें किस तरह से बना, क्या है, <clears throat> लिखा है थ्री मिथिल ब्यूटेनोइक एसिड, ये आपको लिखा हुआ है और इसका आपको संरचना बनानी है। तो किस तरह से बनेगा, तो मैंने क्या बताया कि सबसे पहले आप जनक श्रृंखला ढूंढें। इसमें सबसे पहले क्या तीन चीज़ें जो है वो उसको आप ढूंढ लें। पहला जनक श्रृंखला, पेरेंट कार्बन, दूसरा पेरेंट कार्बन के बाद, पेरेंट कार्बन से पहले जो लिखा है उसको परफिक्स, ये परफिक्स ढूंढ लें। फिर उसके बाद में जो सफिक्स लिखा है उसको ढूंढ लें। ये तो पहले आप सबसे पहले एक नंबर, दो नंबर, फिर तीन नंबर, ये तीन लिखना होगा। तो सबसे पहले एक नंबर को लिखिए। एक नंबर में क्या होता है, <clears throat> और ये परफिक्स लिखना होगा तो लोकेंट के साथ में लिखना होगा। तो पेरेंट क्या है आपका, कार्बन कितने हैं, ब्यूट, ब्यूट मिल गया ना, तो मिला आपका एक दो तीन चार, ब्यूट हो गया। अब ब्यूटेन के, ब्यूटेनोइक है <clears throat> यानी ये एन है, यानी सिंगल बॉन्ड है इसमें, <clears throat> ठीक है। अब क्या कर रहा है, इसको लिख दिया आपने। अब दूसरे नंबर पर चले, मिथिल जुड़ा है कहाँ पर, तीन पर, तो एक दो तीन, तीन पर आपका क्या जुड़ा है, मिथिल, तो आप सी एच थ्री जोड़ दें, हो गया। और फिर ब्यूटेनोइक एसिड यहाँ पर आपका सी है तो ओ ओ एच जोड़ दीजिए, हो गया ना। अब कुछ नहीं, जहाँ पर अब आपको देखिए कार्बन की बैलेंसी पूरा कर दीजिए, यहाँ पर पूरा है, वो एक एसिड में अब कार्बन पर जोड़ना नहीं, यहाँ एक दो तीन चार हो गया, यहाँ यहाँ जोड़ दीजिए, यहाँ एक जुड़ा है तो यहाँ एक ऊपर जोड़ दीजिए, यहाँ पर देखिए ये पूरा हो गया। अब इस पर देखिए एक यहाँ है तो दो तीन चार, एक यहाँ और एक यहाँ और एक यहाँ हो गया। <coughs> ये देखिए सी एच थ्री है तो यहाँ होगा सी एच थ्री, यहाँ पर देखिए ये C H, C H three, C H two और सी ओ ओ एच, ये आपका बन गया।
कोई चीज़ इसमें कुछ देखना ही नहीं है। सबसे पहले आपको जनक श्रृंखला, कार्बन की जनक श्रृंखला कितनी है उसको ध्यान में रखना होगा। उसके बाद में जनक से पहले जो चीज़ लिखा है उसको आपको ढूंढ करके लिख देना होगा। फिर उसके बाद में जो दाएं तरफ लिखा है उसको लिख देंगे, पूरा काम कंप्लीट। ठीक है, चलिए अब देखते हैं एक संरचना का नाम देखिए किस तरह से लिखा जाता है। ये देखिए अब आपको इसका ये संरचना बना हुआ है, इसका IUPAC नाम आपको बताने हैं दोनों को। तो देखिए क्या करना है, तो सबसे पहले वही चीज़ क्या करना होगा, सबसे पहले आप इसमें जनक श्रृंखला ढूंढ लेंगे। तो जनक श्रृंखला उधर से ढूंढी जाती है जिस, जिस पर कार्बन की सबसे ज़्यादा लंबी डोर हो, यानी कार्बन श्रृंखला सबसे ज़्यादा हो, और साथ साथ ये भी रखा जाता है कि उसमें क्रियात्मक समूह भी ज़्यादा से ज़्यादा जुड़े हों, ये चीज़ ध्यान में रखना होता है। तो आप चले देखें, एक दो तीन चार पाँच छः सात, कितने कार्बन हो गए? सात। तो सात कार्बन का क्या नाम हो गया? हेप्ट। सात कार्बन का क्या नाम हो गया? ये हो गया हेप्ट, हो गया ना। और सब में एन लगा है, इसका मतलब है एन, हेप्टेन हो गया। अब यहाँ पर देखिए तीन नंबर पर एथिल लगा है और पाँच नंबर पर मिथिल लगा है। ठीक है, ये दोनों आपके <clears throat> प्रीफिक्स ही हैं। तो क्या लिखेंगे आप, अब इसके ये तो हो गया, अब इससे पहले आपने पहले काम कर दिया, अब उसके बाद में ये लिखाए हुए हैं तो इससे पहले इसको लगा दीजिए। यहाँ पर आगे लगाना होगा, क्या लगाना होगा, थ्री एथिल कामा मारे और five methyl, five five methyl heptane हो गया। देखो हो गया ना, three ethyl five methyl heptane. अब दूसरा देखें, इसमें आपको देखना है कि एक दो तीन चार पाँच कार्बन है, लेकिन यहाँ पर देखिए डबल बॉन्ड लगा है यहाँ पर, तो एक दो तीन पर जाएगा, इधर से आएंगे तो दो पर, तो इधर से होगा एक दो तीन चार पाँच, तो क्या होगा एक दो तीन चार पाँच, पाँच को क्या कहते हैं, पेंट। आपने लिख दिया पेंट, लिखा ना। अब यहाँ पर देखिए एक बात और ध्यान में रखना है, ये पेंट हो गया, जनक श्रृंखला आपने लिख दी पेंट। अब उससे पहले क्या लिखना है आपको, पेंट से बाई, पेंट के बाईं तरफ क्या लिखना है, ब्रोमो, के नंबर पर फोर नंबर पर, तो आप लिखेंगे फोर ब्रोमो पेंट और ईन, ईन आपका क्या हो जाएगा, सफिक्स में होगा, तो ईन कितना, टू, ये बाद में हो जाएगा, ठीक है। तो इसका नाम होगा two bromo pent ene two. Clear. इस तरह से आप जितने भी लगभग लगभग जितने भी आपके यौगिक हैं कार्बनिक यौगिक के, इनके आसानी से आप Namenclature कर सकते हैं। हमें आशा है कि आप लोगों ने इसको सीख लिया होगा। हम आपको अगले वीडियो में और इसका एक्सप्लेनेशन करेंगे और अधिक विस्तार से पढ़ाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।